हेलो एवरीवन, नमस्ते, कैसे हो? होप करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, आज हम रीयूज़ करेंगे पुराने कपड़े का। पुराने कपड़े का रीयूज़ करना है, लेकिन हमारे पास पुराने कपड़े आए कहाँ से, क्यों हमने रिजेक्ट कर दिया? तो उसका रीज़न दो हो सकता है, या तो हम मोटे हो गए हैं उसकी वजह से हमारे कपड़े छोटे हो जाते हैं, या फिर हमारी बदलती फैशन के साथ हम नए कपड़े खरीदते हैं तो जो पुराने होते हैं ओल्ड फैशन के, उसे हमें निकाल करना ही पड़ता है, नहीं तो हमारी अलमीरा खचाखच से भर जाएगी। तो वो कपड़े का ही हम रीयूज़ करेंगे। आप चाहे तो घर पे भी बांट सकते हैं, और अगर आपको कुछ बनाना है, खुद की क्रिएटिविटी दिखानी है और घर में यूज़ करना है तो बढ़िया से आइडिया बनाते हैं। ऐसे ही हम पुरानी पैंट में से, आज का वीडियो है पुरानी पैंट में से थ्री आइडिया बनाएंगे। होप करती हूँ आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट जरूर कीजिएगा, रेड हार्ट कीजिएगा, और वीडियो कैसा लगा वो भी मुझे ज़रूर बताना, और कौन सा diy आपको अच्छा लगा है वो भी कमेंट करके बताना। तो चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्दी से कर देना, क्योंकि ऐसे न्यू न्यू आइडिया मैं लाती ही रहूँगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमने ले ली है ये पैंट, जिसमें अच्छे से हमने सलवटें निकाली और 15 इंचेस पे किया है मार्क, और फिर कट कर लेंगे। इसे कट करने के बाद यहाँ पे हम 4 इंचेस पे सीधा सा मार्क करेंगे, सॉरी 3 इंचेस पे सीधा सा मार्क करेंगे और इसमें से 2 स्ट्रिप निकाल लेंगे, देखिए इस तरीके से, और इसे फोल्ड करके हम बेल्ट बना लेंगे। उसी तरीके से ये जो हमने पार्ट कट किया है उसे इस तरीके से खोल देंगे। देखिए आप कोई भी फॉर्मल पैंट है या कुर्ती है या फिर जीन्स पैंट है उसी में से बना सकते हैं। अब हम यहाँ पे इस बेल्ट को इस तरीके से अटैच करना है मार्क करके, और इसके ऊपर 2 स्ट्रिप आप कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर की अटैच कर लीजिए इस तरीके से स्टिच करते हुए। और प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आप सबको चैनल को SUBSCRIBE करें, हमें 1 मिलियन तक जल्द से जल्द पहुंचना है। ऊपर से इसे स्ट्रिप को फोल्ड किया, टॉप स्टिच कर ली, ऊपर से भी हमें टॉप स्टिच करना है। अब जो दोनों पार्ट हमने रेडी कर लिए है ना, उसे ना आपको इस तरीके से दोनों को उल्टा रखना है, यहाँ से स्टार्ट करना है स्टिच करना, फिर इस तरीके से घुमाते हुए यहाँ पे आप कर दीजिए फिनिश। अब हम कॉर्नर पे देखिए इस तरीके से आपको फ्लैट बिछाना है, फिर उसके ऊपर आप स्टिच कर लीजिए 1.5 इंचेस या फिर 3 फिंगर की जगह छोड़ते हुए। दोनों साइड आपको सेम ही करना है। और फिर हमें बिना कट किए हमारा बॉटम पार्ट मिल जाएगा। और ये देखिए कितनी सुंदर सी हमारी बैग बनकर रेडी हो गई है, शॉपिंग बैग। अब सेकंड आइडिया की ओर हम बने बढ़ेंगे। 12 इंचेस पे हमने मार्किंग किया है कट कर लेंगे और आप सबको पता है ये ज़ीरो कॉस्ट में बनेगा ना, हम फॉर्म यूज़ करेंगे नॉन वन यूज़ करेंगे, सिर्फ एक जिप यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पे ट्वेल्व इंचज़ की हमने जिप को लिया है, इसे इस तरीके से अटैच करेंगे। देखिए आपको ये जो ना जहाँ पे हमने जिप अटैच की उसी का नाप लेके आपको जिप लेना है, तो जितना आप बड़ा करें छोटा करें उस हिसाब से आपको करना है। आप देखिए जिप को अटैच करें, स्टिच करें और फिर कर लीजिए इस तरीके से खोल दीजिए जिप को। और ये यहाँ पे हम कोई भी लेस आप अगर आपके पास अवेलेबल है तो वो लेस ले लीजिए, या फिर आप कॉन्ट्रास्ट कलर की स्ट्रिप भी ले सकते हैं, उसे भी अटैच कर सकते हैं। जैसे आप अपने तरीके से भी इसे बना सकते हैं। आपको ओल्ड पेंट से नए नए आइडिया आएंगे इस तरीके से। और ये आइडिया आपको कैसे लगे एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही यूज़फुल है। अब दोनों साइड हमने लेस को अटैच किया, रनर डाल दिया। अब ना इसे उल्टा कर देंगे, इस तरीके से रख दीजिए अच्छे से, सेंटर में जिप रखें और फिर एक छोटी सी स्ट्रिप लें, उसे इस तरीके से कट करें और इसका नाप है ट्वेल्व बाय वन इंच। इसे फोल्ड करके डोरी बना लीजिए और यहाँ पे देखिए ऐसे सेट करते हुए जिप के साइड में और स्टिच कर ले, सीधा सा आपको स्टिच करना है। और उसी तरीके से दूसरी साइड भी आप सीधा स्टिच कर लीजिए। अब खोलें और देखिए इस तरीके से आप अपना जूता ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं, ट्रैवल में भी यूज़ कर सकते हैं देखिए, और कहीं पे भी हैंग कर सकते हैं। तो हमारी यहाँ पे शूज़ बैग बनकर रेडी हो गई है। अब बचा है हमारे पेंट में इतना कपड़ा, उसमें से हम बनाएंगे पहले फाइव इंचेस पे मार्किंग करेंगे, इसे यहाँ से कट लगा लेंगे, यहाँ से भी अच्छे से सेट कर लेंगे, यहाँ से दो पार्ट में डिवाइड करेंगे और यहाँ पे लगाएंगे जिप, इसे सीधा स्टिच करेंगे, टॉप स्टिच करेंगे और फिर हम दूसरा पार्ट लेंगे। यहाँ पे जिप के साथ जोड़ने के बाद यहाँ से लेके दूसरी साइड जिप है वहाँ तक स्टिच कर लेना है हमें। और अब हमारी क्लच बैग बनकर रेडी हो गई। आप देख सकते हैं हम हमारा मेकअप का सारा सामान इसके अंदर रख सकते हैं, हैंकी वगैरह। तो थ्री आइडिया हमारे बनकर रेडी हो गए। आपको तीनों आइडिया कैसे लगे बताइएगा। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।